बजाजनगप पुलिस थाना अंतरगत चोरी के दो मामले सामने आने के बाद पुलिस ने संदिग्द आरूपी महिलाओं के फोटो चारी किये हैं साथी पुलिस ने नागरिकों से आवान किया है कि इन महिलाओं के बारे में किसी भी जानकारी के चलते बजाज नगप पुलिस को तुरंत सूचीत करें पुलिस से मिली जानकारी के अनुसाब 22 अक्टूबर 2021 की दर्मियान शाम के समय श्रदानन पेट इस्थेति तनिश्क ज्वेलर्स की दुकान में 40-50 आयूवर्ग की दो अग्यात महिलाएं एक 9-10 वर्ष के बच्ची के साथ एक आटो में सवार होकर पहुची थी और दुकानदार की नजर चुरा कर सोने की चूडियां जिनकी कीमत 1,51,408 रुपे थी चुरा कर ले गई थी यह मामला बजाच नगर लस थाने में दर्च हुआ था दूसरी घटना 23 अक्टूबर 2021 की है वेस्चाई कोट रोड बजाच नगर इस्थेत बामन हरी पेठे ज्वेलर की दुकान में एक 35-40 आयूवर की महिला एक 9 साल की बच्ची के साथ दुकान में आई थी और सोने की चूडियां खरीदने के नाम पर 1,86,000 कीमत की दो सोने की जूडियां लेकर गायब हो गई इन दोनों ही मामलों में शामिल महिलाओं की CCTV फोटेच से निकाले फोटो पुलिस ने जारी किये हैं साथ ही नागरिकों से भी अहवान किया है कि इन दोनों महिलाओं के संबन में किसी भी जानकारी के चलते तुरंत बजाच नगर पुलिस क 22 ओक्टोबर ची आहे तनिश्क जुएलर्स मदे संधेटाइस साथे सड़साच चा सुमाराज बांगडी चा काउंटर वर दोन महिला एक साथ्याट हर्शाच चा गूली सकट यों बांगडेया पहात होते है खरेदी करने ज सांगून आणि सेलसेट जीकेडियों ची नजर साथाराण 25 ग्राम वजनाचा होते है आणि किम्म तेंचे एक लाक एक काउन हजार योडी होती आणि तेचे आपलेला CCTV फूटेज प्राप्त जालेला है त्या परून अधिक अप्तापास कुली सेंटर डा करते है तसच दूसर्या दिशी वामन हरी पेठे जुएलर्स वर्षया च्या मुलाला कडे वर घ्यून आली होती ती सुधा बांग्डया खरिदी करनाया करता आली असे सामुल तीनी बांग्डयांचे काउंटर वर बांग्डया बगत अस्तान ना हाच चला खिने बांग्डया उचलून गेतलेले आए त्या अंधाजे वजनते 37 ग्रा अशा पद्धती चेया बूलान सकट येता है तानी बांग्डया चोरी करता है असे प्रकार दोनी ठीकाणी झालेले आहे त्या करता आपण प्रसार माध्ये मनना शीनन दी करतो है कि जासित जास्त अवेर्नेस करूं जुएलर्स लोकान ना येचा बदल जागरूत करावे अशा बाईका समना कुटे मिदर्शना साले है तर पोलीसार ना त्या बबत महिती द्यावी पोलीस ठाणे बजाजने को रेधे संपर्ग करावा असे आमसे आवा है ना है कैमरा परसन अखिलेश भारत द्वाज के साथ अभिशेक पांसी BCN News नाखपूर